प्रदेश की तमाम खबरों का हाल बुलिटिन की शुरुवात करेंगे बड़ी खबर के साथ देश के ओलंपिक पहलवान और भारतिय कुष्टी महासंग के बीच में बड़ा दंगल जारी है विनेश फोगाट बजरंग पुनिया साक्षी मलिक समेथ तमाम बड़े रैसलर्स ने जंतर मंतर पर मोर्चा कोल रखा है और भारतिय कुष्टी महासंग के अध्यक्ष ब्रिजभूशन शरन सिंग पर योन शोशन जैसे संसनी खेज आरोब जड़ते हुए इस्तीफे की मांग पर अड़े हैं और इसी मांग को लेकर पिछले दो दिन से दिल्ली के जंतर मंतर पर पहलवानों का धरना प्रदशन जारी है आज धरने का तीसरा दिन है और इस बिच देश के खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कुष्टी पहलवानों को कल बातचीत के लिए बुलाया ले मेरे सैयोगी धर्मपरकाश फोन लाइन पर मेरे साज जूड रहे हैं धरम किस तरीके से देखते हैं धरना प्रदशन अब और तेज हो चला है कल खेल मंत्री से भी मुलाकात की पहलवानों ने लेकिन पूरी फेडरेशन को भंग करने की मांग यहां पर की जा रही है क्या य अगर सरकार चाहे तो यह कर भी सकती है लेकिन इसमें सबसे बड़ी दिक्कत ही है कि इसे एक मैसेज गलत जाएगा एक छवी ना सिर्फ कुछती संग की खराब होगी बलकि खेल मंत्राले पर भी सवाल उटेंगी कि अगर सच में कुछ गलत हो रहा था तो अभी तक खेल मंत है कि कोई बड़ा फैसाइस पर लिया जाए अभी बाइस तारी को एक आपात कालीन बैठक जरूर बुलाई गई है कुछती महासंग की तरफ से और जिसमें अबरेजबोशन शरण खुद भी शामिल होंगे और पहले सूतों के हवाले से यह खबर आ रही थी कि इस से बैठक साज से उन पर कोई सवाल नहीं उठे हैं और एक बार फिर से साजिश उनके ख़लाफ की जा रही है अब रिजबुशन शरण ने ये भी कहा है कि वह इस्तीफा तो बिल्कुल नहीं देंगे लेकिन मंतराला या सरकार से आईकमान से उन्हें जिस तरह की आदेश होंगे उनक कि अब डिजबुशन शरण का अगर आपने स्केटमेंट सुना है तो उन्होंने ये भी कहा था कि सिपेंदर घुड़ा जो हर्याना से सांसद है उनकी तरफ से ये साजिश रखी गई है और इस साजिश के जरी हर्याना के जो इलेक्शन दोजार चॉबिस में होने हैं उनको कि अब डिजबुशन शरण पर आपने के लिए तो जाहिर तोर पर फेडरेशन को लेकर क्या फैसला यहां पर लिया जाएगा जायतोर पर मुलाकाद कल जूर की यहां पर खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से पहलवानों ने लेकिन अभी भी उसी मांग पर अड़े हैं फेडरेशन को पूरे तरीके से भंग किया जाए साथी जो WFI के अध्यक्ष हैं ब्रिजबूशन शरन उनकी गिरिफतारी हो उनसे इस्तीफा लिया जाए तो ये मांग कही न कही खिलाडियों की है जनतर मंतर पर जो मोर्चा है वो पहलवानों ने खोल रखा है आज जनतर मंतर पर धरने परदशन का तीसरा दिन है और आज देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ फैसले और क्या कुछ एक्टिविटी खिलाडियों की तरफ से रह लेकिन मीटिंग के बाद प्रेस कोंफरेंस में खिलाडियों ने बताया कि उन्हें खेल मंत्राले से अभी सिर्फ आश्वाशन ही मिला है और वो उससे संतूश नहीं है इस बिच कुछनी पहलवानों ने बड़ा फैसला लेते हुए जानकारी दी कि जब तक हमारी मांगे नही मानी जाएंगी तब तक कोई भी पहलवान किसी भी इवेंट में हिस्सा नहीं लेगा और जंतर मंतर पर धर्ना प्रदर्शन यूही जारी रहेगा जो बोल रहे थे कि कोई सामने आ जाए तो मैं फासी पे लटक जाओंगा जो आदेक्स जी ने हमारे ने एक बयान दिया था पहले तो एक दो लड़किया थी अब हमारे साथ पांच से छे लड़किया है विद पुरूफ है तो ऐसी चीज ने कि हम जूट बोल रहे हैं या को अगर सुनवाई नहीं होगी तो हम पुलिस का सारावी लेंगे केस का सारावी लेंगे केस करके हम आगे बढ़ेंगे हमारा मकसद यही है हमारी कुस्ति को दुबारा से जीवित करवाना है आप सब के सामने ही हम गये थे बात करने के लिए हम सरकार के नुमाइंदों का नाम थैशे का समय देनर था मिचा मुश्म सर लोग के कुछ लोग के उसे में आरे में बात रखेंगे सलुंपाद्राई निकालें के लेकिन समधान एक गूस होण दो तक चार साल चले कहा हमरी जिंदकीं नह flourish लिकल हो जाएगा परोह बंदक कोक्रशन करनेर हैं कि हम कोई प्रोस कदम लेंगे या कोई एक्षन लेंगे बस आश्वाशन दिया गया है लेकिन उस आश्वाशन से हम खुश नहीं है हम जैसा कि बजरन ने बताया हम पूरी रेस्लिंग और दंगल गर्ल के पिता महावीर सिंग फोगाट ने इस पूरे मामले पर अपनी प्रतिक्रिया दिया महावीर सिंग फोगाट ने कहा कि डबली आफ़ाई के अध्यक्ष ब्रिजबूशन सिंग सरकार में पहुच का फायदा उठाते हैं उन्होंने कहा कि ब्रिजबूशन शा साथ हमेशा भेदवा रखा है हमेशा ही कुष्टी की नेशनल जो प्रतियोगिताएं अपनी सुविधा और लालच में ऐसे स्थान पर कारवाई जहां तक खिलाडी पहुच भी नहीं पाते थे उन्होंने कहा कि विनेश फोगाट ने ब्रिजबूशन शरन की हरकतों को लेक अपनी मा से सबसे पहले चर्चा की थी और अपनी मा को उन्होंने पूरी आप बीती बताई भी थी इस तरीके की हरकते करना उन्होंने कहा पूरे तरीके से गलत है और ब्रिजबूशन स्थिंग पर बंती करवाई जुरूर होनी चाहिए और दिल्ली महिला आयोकिया द्यक्ष स्वाती मालीवाल ने भी इस पूरे मामले पर अपनी प्रतिक्रिया दी है उन्होंने इस दोरान क्या कुछ कहा चलिए आपको सुना करना कर रहे हैं जब यही आथलीट्स देश के लिए मेडल लाते हैं तो सारे के सारे नेता लाइन लगाकर इनके साथ फोटो किछाते हैं पर आज जब यह बहुत बहादुरी दिखाकर रेस्लिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेजिडेंट जो की एक सांसद भी है उनक तक FIR क्यों नहीं दर्ज हुई और यह आदमी ब्रिज भूशन शरन इसको अभी तक अरेस्ट क्यों नहीं करा गया दूसरी बात अभी तक यह आदमी कई सालों से 13 से जादा सालों से रेस्लिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का प्रेजिडेंट बनावा है इतने बड़े आभड लग गये और फिर भी अभी तक इसका रेजिगनेशन नहीं माना गया तो इसका रेजिगनेशन तुरंत लेना चाहिए और इसके ऊपर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री क्या कर रही है तीसरी बात क्या स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री में कोई internal complaints committee नहीं है अभी तक इन सारे आर लाडियों से जंतरमंतर पर और पांचवी बात इन सारे खाट खिलाडियों ने बहुत बड़े सवाल उठाए हैं कि कैसे स्पोर्ट के अंदर आथलीट के साथ बहुत बड़े लेवल पर सेक्शुल हरस्मेंट हो रहा है और फोगाट खाप की अगवाई में बड़ी संख्या म लिए रवाना होंगी तमाम खाप पंचायतों रन्य संगठन देश के कुष्टी पहलवानों के समर्थन में सर्व खापों ने पंचायत कर आर पाड की जो लड़ाई है उसका फैसला यहां पर किया है इससे पहले फोगाट खाप के जो परधान बलवन फोगाट ने हर्यान क की पंचायतों से खापों से इस पूरे मामले में समर्थन भी मांगा ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से सुवागत है खबरों में आगे बढ़ेंगे जंतर मंतर पर बैठे देश के ओलंपिक खिलाडियों के समर्थन में उत्रे कॉंग्रेस नेता अशो करोडा ने अपनी प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहा कि बड़े ही दुरभाग्य की बात है कि जिन बेटियों ने पूरे विशो में हर्यना का पर्चम लएरा आया देश का पर चम लएरा आए वही आज दिल्ली के जंतर मंतर पर धरने परधशन को मजबूर हैं अशो करोड़ा ने कहा की जिन बेटियों ने कुश्ती महा संक के अध्यक्ष पर आरोप लगाया उसकी पूरे मामले की CBI जांच होनी चाहिए और उन पर मामला भी दर्ज होना चाहिए उन्होंने कहा कि सत्ताधारी दल से जुड़े होने के कार्ण कुष्टी संक के अध्यक्ष के खिलाफ कोई जांच नहीं हो रही और नहीं कोई F.I.R. दर्ज की जा रही है जिन बेटियों ने पूरे विश में डंका बजाया हरियाना का पूरा पर्चम ले रहा है आज वो बेटियां आखों के आशू रो रही है बहुत दुर्बागे पूरून बात है कि जिन बेटियों ना कि वो लर्याना का बलकि भारत का पर्चम पूरी दुनिया में और आज उधरने पे बैठी हैं वो कुछ मांग नहीं रही है सरकार से वो ये कह रही है कि जो हमारा हाक की संग का अजक्स है जो लोग सब का बागा यारा जैसे बगा मेंबर भी मेंबर पार्लिमेंट है उनके उपर रोप लगा रही है कि वो लोगों को योन करता है तंग करता है तो इस परकार के रोप बेटिया जब लगाएं तो सरकार को तुरंत दिनने लेना चाहिए केवल बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा दिने से बेटिया नहीं पचेंगे जिन बेटियों ने देश का नाम रोशन किया उनकी उन्हों वो रोप लगा रहे ह है तो निश्चित रूप से इसकी जान सीविया इसे करनी चाहिए और जो दोस्य उनके खिलाब कर रहे हैं आपने खुद देखा होगा आज मीडिया में विच्छा पर वो बेटियों रो रही हैं आसु टपक रहे हैं उनको न्याय नहीं मिल रहा है और सिधा सिधा आरोप कोई एप्लिकेशन भी दे तो पहले एफ यार करो बाज में जांच करो क्योंकि वो सत्ता जारी जल से जुड़ा हुआ है ना उसके खिलाब जांच हो रही है ना एफ यार हो रहे हैं और रोह तक में भी कई संगठन देश के पहलवानों के समर्थन में उतरे हैं और डब्ली महासंग के अध्यक्ष की कर्टूते हमारे खिलाडियों ने ही सामले लाई हैं और हम खिलाडियों के समर्थन में हैं उन्होंने कहा कि सत्ता में बैठे लोगों द्वारा ऐसे लोगों को बचाने की कोशिश की जा रही है लेकिन इसका पूर्जोर विरोध किया जाएगा अगली खबर सिर्सा से है जहां कलावाली में जग्गा गैंक्स्टर के सातियों और पुलीस के बीच में बड़ी मुठवेड हुई है बड़ी जानकारी से आपको रूबरू करवा रहे हैं कलावाली में जग्गा गैंक्स्टर के सातियों और पुलीस के बीच में मुठवेड हुई है बीती शाम साड़े छे मजेस मुठवेड में सिर्सा पुलीस ने जग्गा तक्तमल के एक साती बलकार सिंग और जग्तार को गिरफतार कर लिया है मुठवेड में आरोपी के पाव में गोली लगी है CIA डबवाली ने उसे गिरफतार कर इलाज के लिए सिर्सा के अस्पताल में भरती करवाया है जानकारी के मुठवेड कलावाली के तक्तमल और ताउआना रोड पर हुई है आरोपी बलकार सिंग के साथ कितने लोग थे अब इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है लेकिन बलकार सिंग पर हत्या के प्रयास के साथ कुल आठ मामले दर्ज हैं और आरोपी जग्गा सिंग का खास आदमी माना जाता है जग्गा सिंग ने पिछले दिनों सोशल मीडिया के जरीए एक हमले की भी जिम्यवदार इली थी ब्रेक के बाद आपका एक बार फिट से सुवागता है खबरों में आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे गुरुग्राम पुलिस की जहां गुरुग्राम पुलिस ने अवैद हत्यारों के साथ एक ऐसे आरोपी को गिरफतार किया है जो पहले कबाड़ी का काम करता था लेकिन गुरुग्राम पुलिस ने अरोपी की निशान दही पर अवैद रूप से रखे गए पांच हत्यार बरामत कर लिए है जानकारी के मुताबिक गुरुग्राम पुलिस की गिरफत में खड़ा ये शक्स अवैद हतियारों का सप्लायर है जो पिछले काफी समय से देशी कट्टे बेचने की फिराक में था सिकंदरपूर मेट्रो स्टेशन के पास से पुलिस ने इस अरोपी को गिरफतार किया है पुलिस ने इसके पास से एक अवैद हतियार भी बरामत किया है पुलिस पुछताच में आरोपी ने कभूला कि उसके पास कुछ और भी आतियार है जो उसने गाव खोरी में एक जगा पर छिपा कर रखे हैं हमारी क्राइम टीम सिकंदर पुर्ड के इंस्पेक्टर मनोज वर्मा के नेत्री तव में टीम ने काम करते हुए एक व्यक्ति इंफर्मेशन के अधार पर एक व्यक्ति को सेक्टर 30 पार्क से उसको काबू करके और उससे एक अवैद अथियार बरामत किया गया जिसकी पहचान मौमद अजरुदीन के रूप में हुई अभी तक की जो हमने पूछताच की है उसमें इस तरह की जनकाटी तो सामने नहीं आई है कि इस सारे चीजों को मत अनाजर रखते हुए इसमें इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और अगर ऐसी भी कोई चीजें सामने आई तो वह भी करवाई जुरुदीन